किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में 50 दिन के बाद में कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन-कौन सी गलतियां हमें नहीं करना चाहिए, इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करेंगे। तो आपसे निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखें ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। और वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर जरूर कीजिए। किसान भाइयों, अगर बात की जाए सोयाबीन की फसल के बारे में, तो जब आपकी सोयाबीन की फसल 50 दिन की हो जाती है तो उसके बाद में कुछ मुख्य बातों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। जैसे कि जब हमारी फसल 50 दिन की होती है तो उसके अंदर लगभग 35 से 40 परसेंट फूल आना शुरू हो जाते हैं। ऐसे में आपकी फसल में इल्लियों का अटैक सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। और इल्लियाँ अगर 40-50 परसेंट फूल आ रहे हैं और उस समय पर इल्लियाँ लगती है तो वो इल्लियाँ डायरेक्टली आपकी फसल में आने वाले फूलों को काटेगी और फसल से नीचे गिरा देगी, तो उससे आपको बड़ा नुकसान होगा। अब यहाँ पर आपको कीटनाशक का स्प्रे करना है। अब कीटनाशक के रूप में आप इमामेक्टिन बेंजोएट दवा का उपयोग कर सकते हैं। इमामेक्टिन बेंजोएट दवा ज़्यादा तेज दवा भी नहीं है और सिस्टमेटिक दवा होने की वजह से आपकी फसल में झटका भी नहीं देगी और इल्लियों को आसानी से ख़त्म कर देगी। इमामेक्टिन बेंजोएट लगभग 10 से 12 ग्राम प्रति टंकी और 100 से 120 ग्राम प्रति एकड़ की दर से आप अपनी फसल में स्प्रे कर दीजिए। यह सिस्टमेटिकली होने की वजह से आपकी फसल में पौधे को जहरीला बना देगी और चाहे किसी भी प्रकार की इल्ली हो, जब वह इल्ली आपकी फसल को खाएगी या पत्तों को खाएगी, फूलों को खाएगी, तो वह जहर उस इल्ली के शरीर में चला जाएगा और वह इल्ली एक से दो दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगी। अब बहुत सारे किसान भाइयों के खेतों में गार्डल बीटल या फिर रिंग कटर जैसी इल्लियों का अटैक देखने को मिलता है और ये इल्लियाँ काफ़ी खतरनाक इल्लियाँ होती हैं। तो अगर आपकी फसल में इन इल्लियों का अटैक देखने को मिल रहा है, पौधे ऑटोमेटिकली सूख रहे हैं, तो फिर आपको इमामेक्टिन दवा नहीं डालनी है, आपको और तेज दवा डालने की आवश्यकता है। इसके रूप में किसान भाइयों आप जो है सिजेंटा की एम्प्लीगो दवा का उपयोग कर सकते हैं। सिजेंटा कंपनी की एम्प्लीगो के अंदर दो टेक्निकल पाए जाते हैं, पहला क्लोरेंट्रानिलिप्रोल और दूसरा लेमड़ा साइलोथ्रिन। ये दोनों टेक्निकल बहुत ही खतरनाक टेक्निकल होते हैं, यानी कि हेवी से हेवी इल्लियों को ख़त्म करने में सक्षम होते हैं। तो अगर आपकी फसल में गार्डल बीटल या फिर रिंग कटर का अटैक हो रहा है तो फिर आपको एम्प्लीगो का उपयोग करने की आवश्यकता होगी।
ampligo का उपयोग लगभग 80 ml प्रति एकड़ की दर से करना चाहिए, यानी कि एक टंकी में जो 15-20 लीटर की टंकी आती है उसके अंदर 8 ml दवा डालनी है। यह एक सिस्टमेटिक दवा है और यह खास तौर पर रिंग कटर और गर्डल बीटल को बहुत ही आसानी से ख़त्म कर सकती है। तो अगर आपकी फसल में रिंग कटर और गर्डल बीटल का अटैक है तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बाकी अगर छोटी मोटी इल्लियाँ लग रही है तो आप इमामेक्टिन बेंजोएट दवा का स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों 50 दिन के बाद में सोयाबीन की फसल में जो है किसी भी प्रकार से खरपतवार नाशक दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए, किसी ग्रोथ प्रमोटर खाद का उपयोग नहीं करना चाहिए। और अगर आप फंगिसाइड का उपयोग करना चाहते हैं, बहुत सारे किसान भाई 50 दिन के बाद में basf के priaxor का उपयोग करते हैं, तो आपकी फसल में अगर फंगस लग रही है तो आप basf के priaxor का उपयोग कर सकते हैं। इसके अंदर पायराक्लोस्ट्रोबिन और फ्लूक्सापायरोक्सार टेक्निकल पाए जाते हैं। यह फसल में उपयोग करने के बाद में किसान भाई फसल को हरापन पर भी लाता है और खतरनाक से खतरनाक फंगस को कंट्रोल कर लेता है। तो अगर आपकी फसल में 50 दिन बाद फंगस है तो आप इसका उपयोग भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि खेत में पूरी तरीके से अच्छी खासी नमी होना चाहिए, तभी आप इन हैवी दवाइयों का उपयोग कर सकते हैं। बाकी इमामेक्टिन बेंजोएट को आप किसी भी स्थिति में स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ampligo या फिर priaxor का उपयोग कर रहे हैं तो वहाँ पर आपके खेत में पर्याप्त मात्रा में अच्छी खासी नमी होना चाहिए, तभी आप इनका स्प्रे करें। वरना सूखे खेत में अगर आप स्प्रे करते हैं तो आपकी फसल को झटका लग सकता है और फूल गिरने की समस्या आ सकती है। तो यह चीज़ आप खास तौर पर ध्यान रखिए और दुकानदार की सलाह पर आप इनका उपयोग कर सकते हैं। किसान भाई, जो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे अकाउंट को फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।